नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. गृह मंत्री Amit Shah आज Bihar दौरे पर रहने वाले हैं। Amit Shah चार घंटे के लिए Bihar दौरे पर रहेंगे। वहीं आपको बताते चलें कि एक तरफ जहां Bihar से जब से एनडीए की सरकार का सत्ता साफ हुआ है, जब से मुख्यमंत्री nitish kumar ने एनडीए का साथ छोड़कर महा जब से महागठबंधन की सरकार बना ली है, तब से गृह मंत्री Amit Shah की ये छठी बार Bihar दौरा होने जा रही है। को बताते चलें कि गृह मंत्री Amit Shah आज राजधानी patna पहुंचने वाले हैं। भाजपा के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष और केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah एक दिवसीय दौरे पर आज Bihar आ रहे हैं। अपने चार घंटे के प्रवास के मधुबनी के झंझारपुर में एक रैली को संबोधित करेंगे। साथ ही साथ अररिया के जो, जोगबनी में एसएसबी के कार्यक्रम में शामिल होंगे। पार्टी नेताओं के अनुसार गृह मंत्री एक बजे दरभंगा एयरपोर्ट पहुंचेंगे। एयरपोर्ट पर Bihar भाजपा के नेता गृह मंत्री की अगवानी और स्वागत करेंगे। दरभंगा एयरपोर्ट से वो हेलीकॉप्टर से सीधे झंझारपुर जाएंगे। लोकसभा प्रवास के तहत झंझारपुर के ललित ग्राम कपूरी स्टेडियम में भाजपा द्वारा आयोजित एक जनसभा को संबोधित करेंगे। जानकारी के अनुसार Amit Shah लगभग एक घंटे से अधिक समय तक वहां रहेंगे। झंझारपुर के जनसभा को संबोधित करने के बाद वे हेलीकॉप्टर से वापस दरभंगा आएंगे। इसके बाद वे अररिया के जोगबनी से निकल जाएंगे, जहां वो करीब साढ़े तीन बजे पहुंचेंगे। जोगबनी आईसीपी कार्यक्रम स्थल पर भी गृह मंत्री का लगभग एक घंटे का कार्यक्रम है। आईपीसी जोगबनी में नवनिर्मित भवनों का उद्घाटन और बथनाहा एसएसबी के नवनिर्मित भवनों का वर्चुअल माध्यम से उद्घाटन करने के बाद गृह मंत्री हेलीकॉप्टर से वापस दरभंगा एयरपोर्ट लौटेंगे। इसके बाद शाम पांच बजे के आसपास दरभंगा से नई दिल्ली के लिए रवाना होंगे। गौरतलब है कि झंझारपुर लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत ललित कपूरी स्टेडियम के आयोजित जनसभा को लेकर Bihar भाजपा ने पूरी तैयारी कर ली है। गृह मंत्री की जनसभा को लेकर बीजेपी ने पूरी ताकत लगा दी है। पार्टी के प्रदेश प्रभारी विनोद तावड़े, प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी, नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा, केंद्रीय राज्य मंत्री नित्यानंद राय समेत अन्य नेता बैठक की तैयारी उन्होंने की है। समीक्षा की थी गुरुवार को। शुक्रवार शाम तक Bihar भाजपा के बड़े नेता दरभंगा और मधुबनी पहुंचे थे। Amit Shah अपने Bihar दौरे के क्रम में चुनावी तैयारियों की जानकारी लेंगे। शाह कार्यक्रम के दौरान तीन अगस्त को प्रधानमंत्री द्वारा Bihar के एनडीए सांसदों को दिए गए निर्देशों की समीक्षा भी कर सकते हैं। केंद्रीय गृह मंत्री का ये वर्ष में छठा Bihar दौरा है।
वहीं सीमांचल में सितंबर 2022 में पूर्णिया और किशनगंज का दौरा करके उन्होंने loksabha chunav 2024 का चुनावी शंखनाद किया था। जहां एक तरफ गृह मंत्री Amit Shah आज एक दिवसीय Bihar दौरे पर रहने वाले हैं। Amit Shah का चार घंटे का ये कार्यक्रम चलने वाला है। Amit Shah झंझारपुर में जनसभा को संबोधित करेंगे। साथ ही साथ हमने आपको बताया उनकी क्या कुछ प्लान है, वो झंझारपुर से दरभंगा के लिए कब जाएंगे, दरभंगा से फिर वो शाम तक दिल्ली के लिए वापस रवाना हो जाएंगे। 2024 के loksabha chunav को लेकर जहां एक तरफ पक्ष और विपक्ष दोनों तैयारियों में जुट गई है, वहीं अगर हम बीजेपी की बात करें तो बीजेपी की तरफ से गृह मंत्री Amit Shah आज Bihar आने वाले हैं और Bihar आके झंझारपुर में वो बिगुल जो है वो देखने को उनका मिल सकता है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे News4Nation.